हाय दोस्तों, ये हीट एंड मास ट्रांसफ़र का लेक्चर नंबर 52 है और इस लेक्चर में हम rectangular fin के लिए एनालिसिस करेंगे। इसके लिए हम temperature distribution और heat transfer through the fin calculate करेंगे। तो ये part 1 है और इस पार्ट में हम केवल derivation यहाँ तक करेंगे और इससे अगले वाले पार्ट में हम इसके जो डिफरेंट केसेस हैं उन्हें सोल्व करेंगे। तो चलिए derivation को स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये हमारे पास क्या है, एक rectangular fin है। ये हमारे पास क्या है, यहाँ पर ये वॉल है और इस वॉल से इस फिन को अटैच कर दिया गया है। अब देखिए कि यहाँ पर जो ये rectangular fin है, इसकी जो लेंथ है वो क्या है, स्मॉल एल। तो ये इसकी लेंथ है स्मॉल एल, और जो इसकी थिकनेस है ये वाली, ये कितनी है, वाई, और जो इसकी विड्थ है वो कितनी है, बी। हम इसमें मानते हैं कि जो इसके बेस से एक्स डिस्टेंस पर एक एलिमेंट है और उस एलिमेंट की थिकनेस कितनी है, डी एक्स। तो ये क्या है हमारे पास, इसमें एक एलिमेंट एक्स डिस्टेंस पर और इसकी थिकनेस है डी एक्स। ये जो इसका बेस है फिन का, यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो कितना है, टी नोट, और यहाँ पर एयर है या कोई भी फ्लूइड हो सकता है, तो उस फ्लूइड का जो टेम्परेचर है वो कितना है, टी ए, और हीट ट्रांसफ़र कोफिशिएंट एच। और इस फिन के मटेरियल के लिए थर्मल कंडक्टिविटी के है। तो चलिए जो भी इसमें पैरामीटर हैं उन्हें यहाँ पर लिख लेते हैं। जैसे कि एल क्या है, length of the fin, B क्या है, width of the fin, Y thickness of the fin, T naught क्या है, temperature at the base of the fin. तो यहाँ पर टेम्परेचर क्या है, टी नोट बेस पर, और टी ए क्या है, temperature of surrounding fluid, के क्या है, thermal conductivity, H heat transfer coefficient, और पेरीमीटर ऑफ द फिन कितना है, टू बी प्लस वाई, और cross sectional area of the fin कितना है, ए सी एस। तो यदि आप इसको देखोगे यहाँ पर इधर ये टिप पर, तो यदि हम इसका पेरीमीटर फाइंड करना चाहते हैं तो वो किस तरह से आएगा, वो रेक्टेंगुलर के फॉर्मूले से आएगा। तो रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है, टू लेंथ इंटू विड्थ। तो इसमें लेंथ कितनी है बी और इसकी विड्थ कितनी है वाई। तो इस तरह से इसका पेरीमीटर कितना आ जाएगा, टू बी प्लस वाई, और इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया कितना आ जाएगा, बी इंटू वाई। तो चलिए अब derivation स्टार्ट करते हैं।
तो देखो हम इसमें मानते हैं कि ये जो एलिमेंट है जो हमने यहाँ पर अज्यूम किया है, इसमें जो हीट इसके अंदर जाती है वो कितनी है, क्यू एक्स, और जो इससे बाहर निकलती है उसे रिप्रेजेंट किया जाता है Q X plus D X से। अब इसमें क्या होगा कि कुछ हीट डायरेक्ट ही एनवायरनमेंट में डिसिपेट होगी तो वो कन्वेक्शन के द्वारा होगी, तो वो वाली हीट को हम Q convection C O N V इससे रिप्रेजेंट करेंगे। चलिए अब हम इन्हें फाइंड कर लेते हैं और उसके बाद हम क्या करेंगे, एनर्जी बैलेंस इक्वेशन अप्लाई करेंगे। तो कुछ स्टेप हैं इसके मैं जो आपको पहले ही बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्यू एक्स कैलकुलेट करेंगे, उसके बाद फिर Q X plus D X calculate करेंगे और उसके बाद क्यू कन्वेक्शन। तो क्यू एक्स क्या है, वो तो एलिमेंट के अंदर जाती है, तो ये तो एक तरह से इन है, और ये दोनों क्या है, ये क्या है, आउट हैं दोनों। तो जब हम एनर्जी बैलेंस इक्वेशन अप्लाई करेंगे तो क्या करेंगे, इन इक्वल टू आउट। तो कहने का मतलब ये है कि Q X equal to Q X plus D X plus Q convection. तो ये क्या है, एनर्जी बैलेंस इक्वेशन। और इसे जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास एक इस तरह से इक्वेशन आएगी, और ये क्या है, सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन। और जब हम इस इक्वेशन को सोल्व करेंगे तो हमारे पास टेम्परेचर की वैल्यू आ जाएगी और वहीं पर हमारा ये वाला derivation फिनिश हो जाएगा। और उसके बाद हम अलग-अलग फिजिकल कंडीशन के लिए बाउंड्री कंडीशन अप्लाई करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम क्यू एक्स कैलकुलेट कर लेते हैं। और क्यू एक्स क्या है, heat conducted into the element. तो इसे यहाँ पर लिख लेते हैं। तो देखिए क्यू एक्स इक्वल टू, ये हम यहाँ पर हम Fourier law of heat conduction apply करेंगे तो माइनस के इंटू ए, और एरिया कौन सा आएगा, क्रॉस सेक्शनल एरिया। तो ए सी एस, ए सी एस का मतलब क्या है, cross sectional area into D T upon D X. ये तो वो हीट है जो इसके अंदर एलिमेंट के अंदर जाएगी। और अब हम Q X plus D X find कर लेते हैं। ये क्या है, heat conducted out from the element. तो इसे यहाँ पर लिख लेते हैं। तो देखो क्या आएगा, Q X plus D X equal to Q X plus D upon D X Q X into D X तो ये जो हमने लिखा है ये ऐसे लिखा है जिस तरह से मैंने आपको पहले वाले derivation कराए थे। यदि आप बुक वाला लिखना चाहते हो तो बुक वाला भी लिख सकते हो, क्योंकि ये टेलर एक्सपेंशन है, तो चाहे तो आप इसे क्यू की टर्म में लिखो या अलग तरीके से लिखो। अब इसके बाद हम क्यू कन्वेक्शन कैलकुलेट कर लेते हैं। तो heat convected out from the element, अब की बार क्या है, कन्वेक्शन, तो heat convected out from the element Q convection equal to, तो कन्वेक्शन के लिए हम Newton's law of cooling apply करते हैं, तो वो क्या होता है, एच ए डेल टी। तो एच इंटू ए, ए क्या है, सरफेस एरिया। तो एलिमेंट का सरफेस एरिया देखो क्या रहेगा, जैसे कि ये एलिमेंट है तो इसमें कितने फेस हैं, इसमें चार फेस हैं, एक तो ये वाला, एक इसके नीचे का बॉटम का, एक ये फ्रंट वाला और इसके यहाँ बैक वाला। तो इस तरह से यहाँ पर चार फेस हैं। तो यदि आप उन चारों फेस का सरफेस एरिया कैलकुलेट करोगे तो आप उन्हें चारों को ऐड करके निकाल सकते हो, या इसका दूसरा तरीका ये है कि जो इसका पेरीमीटर है, इसका पेरीमीटर कितना है, टू बी प्लस वाई। तो यदि आप पेरीमीटर में इसकी थिकनेस से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो भी क्या आ जाएगा, सरफेस एरिया आ जाएगा। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर पेरीमीटर की मल्टीप्लाई इसकी थिकनेस में करनी है। तो ये क्या आ गया, surface area of the element. ठीक है, ये जो चारों फेस हैं उन चारों फेस का यहाँ पर सरफेस एरिया आ गया इस तरीके से। पी क्या है, पेरीमीटर, और यहाँ पर क्या आएगा, टेम्परेचर डिफरेंस। तो देखो टेम्परेचर डिफरेंस किस तरह से आएगा। हम मान लेते हैं कि जो इस एलिमेंट का टेम्परेचर है यहाँ पर टी है और यहाँ पर जो एयर है उसका टेम्परेचर कितना है, टी ए। तो टेम्परेचर डिफरेंस कितना आ गया, टी माइनस टी ए। तो इसे यहाँ पर लिख लेते हैं टी माइनस टी ए। अब हम एनर्जी बैलेंस इक्वेशन अप्लाई कर लेते हैं। तो by applying the energy balance equation, तो क्या रहेगा वो, Q X equal to Q X plus D X plus Q convection. तो देखो क्यू एक्स को ऐसे ही लिख देते हैं और Q X plus D X की वैल्यू ये वाली लिख देते हैं। तो ये क्या है, Q X plus D upon D X Q X into D X plus Q convection, ये कितना है, H into P D X into T minus T A. तो चलिए इसे सोल्व कर लेते हैं। क्यू एक्स से क्यू एक्स कैंसिल हो जाएगा और इसे हम इस इक्वल साइन से पहले ले आते हैं, तो minus D upon D X, और ऐसा करते हैं कि यहाँ पर क्यू एक्स की वैल्यू पुट कर देते हैं। तो क्यू एक्स की वैल्यू क्या है, ये वाली, तो माइनस के into A C S cross sectional area into d T upon d X, ठीक है, और ये वाला डी एक्स, और इसे भी पहले ले आएंगे तो ये भी माइनस का हो जाएगा H into P d X into T minus T A equal to zero. तो चलिए इसका डिफ्रेंशिएशन कर देते हैं। जैसे कि हमें एक्स के रेस्पेक्ट में करना है तो ये दोनों कांस्टेंट है, ये तो बाहर आ जाएंगे, तो K into A C S into, और इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये आ जाएगा d square T upon d x square और ये वाला डी एक्स। इसे ऐसे ही लिख देते हैं। तो ऐसा करते हैं कि यहाँ से d square T upon d x square की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, के ए सी एस और डी एक्स से डिवाइड करना पड़ेगा। तो चलो इससे डिवाइड कर देते हैं। तो देखो यहाँ से क्या आएगा, d square T upon d x square minus, तो देखो जब हम डी एक्स से डिवाइड करेंगे तो ये तो कैंसिल हो जाएगा और ये दोनों बचेंगे, तो ये दोनों कहाँ जाएंगे, डिवाइड में आ जाएंगे। तो H P upon K into A C S, ये दोनों डिवाइड में आ गए और जो डी एक्स है वो कैंसिल हो गया, और यहाँ पर क्या है, T minus T A equal to zero. अब हम यहाँ पर ऐसा करते हैं कि ये जो है इसे कुछ अज्यूम कर लेते हैं। तो हमने माना कि let H P upon K into A C S equal to M square, तो हमने इसे एम स्क्वायर अज्यूम कर लिया और ये जो है T minus T A and T minus T A equal to theta, तो हमने इसे THETA अज्यूम किया। तो THETA क्या है, temperature difference between element and atmosphere. तो चलिए ऐसा करते हैं कि हम इसका डिफ्रेंशिएशन कर देते हैं। तो इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो d T upon d x, हमने एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन किया है और ये टी ए ये तो कांस्टेंट है तो इसका डिफ्रेंशिएशन क्या रहेगा, जीरो, और इसका भी हम एक्स के रेस्पेक्ट में करेंगे तो d theta upon d x, क्योंकि हमें यहाँ से d square T upon d x square replace करना है तो इसका हम दोबारा से डिफ्रेंशिएशन कर देते हैं। तो d square T upon d x square equal to d square theta upon d x square. तो ऐसा करते हैं कि इसे अब हम यहाँ से हटा देते हैं। तो ऐसा करते हैं इसे इक्वेशन वन मान लेते हैं। तो यहाँ पर लिख देते हैं फ्रॉम इक्वेशन वन, इसकी जगह क्या आएगा, d square theta upon d x square और इसे हमने क्या माना था, एम स्क्वायर, और इसकी जगह क्या आएगा, THETA, तो एम स्क्वायर THETA. तो देखिए ये जो इक्वेशन हमें मिली है ये कैसी है, सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन। तो इसे हम सोल्व करेंगे और सोल्व करके THETA की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो इसका जो हमने सॉल्यूशन है वो मैथ में सीखा था। तो चलिए ऐसा करते हैं कि हम इसे क्या लिख सकते हैं, देखो D square minus M square equal to zero. तो यहाँ से डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, D equal to plus minus M. तो इसका जो सॉल्यूशन है वो हम यहाँ पर लिख देते हैं, the solution of second order differential equation is. तो देखो इसका सॉल्यूशन क्या आएगा, THETA इक्वल टू, क्योंकि हम यहाँ से THETA की वैल्यू फाइंड करेंगे तो सी वन इंटू ई की power m x plus C two into E की पावर माइनस एम एक्स। तो ये हमारे पास क्या आ गया, THETA की वैल्यू आ गई। और THETA क्या है, temperature difference between the element and the air. या इसी को हम क्या लिख सकते हैं, जैसे कि हमें पता है कि THETA की वैल्यू क्या है, टी माइनस टी ए, और इसे ऐसे ही लिख देते हैं सी वन इंटू ई की power m x plus C two into E की पावर माइनस एम एक्स। तो इस वाली वीडियो में हम इसे यहीं तक छोड़ देते हैं। इससे अगली वाली वीडियो में हम तीनों केस हैं उनके लिए derivation स्टार्ट करेंगे, और जो दूसरी वाली वीडियो का लिंक आपको यहीं पर डिस्प्ले पर मिल जाएगा।